नमस्ते स्टुडेंट्स परिक्ष्या की दृष्टी से एक और महत्पुन टोपिक छोटा सा एक दो मिन्ट का ही वीडियो है लेकिन महत्पुन है देखो बार्थ के तटिये मैदान ये जो तटा आपको दिखाई दे रहे हैं ये सागर तट हैं और इनके अंदर बीतरी भाग में छोटा सा पतला सा एक पट्टी नुमा बालू का क्या होता है मैदान होता है जिसको मैदान बोलते हैं ठीक है और ये अपने भार्थ में दोनों तरफ है पूर्वी और पस्मित दोनों भाग में है पतली सी पट्टी होती है ये इसको तट ये मैदान ब वाड तट बोलते हैं और काठिया वाड मैदान बोलते हैं तट ये मैदान ठीक है और गुजरात से लेकर गोवा तक का जो मैदान है यानि कि तट है या मैदान है उसको कोकन तट या कोकन मैदान बोलते हैं और गोवा से लेकर मैंगलोर तक करनाटक का ये सहर है मैंगलोर यहा तक का जो मैदान है इसको कनड तट कहते हैं कनड तट ठीक है और मैंगलोर से कन्या कुमारी तक का ये जो मैदान है या तट है इसको मालावार तट कहते हैं और मालावार का मैदान कहते हैं ये ये जो छेतर है मालावार तट ये किसके लिए परसीद है ये पस जिलों के लिए परसिद सागर का खारा जल किसी लेगून किते हैं पस जिल भी कहते हैं तो माला बार तट पर बहुत सारी लेगून और पस जिले हैं ये इसके लिए परसीद है और कन्या कुमारी से लेकर संपून तमिलाडू तट ये जो है ये कोरो मंडल तट के नाम से जाना जाता है कुछ बाग आंदर परदेश का भी आता है लेकिन मुख्य रूप से ये तमिलाडू का तट माना जाता है और यहां पर सर् में वर्षा होती है दक्षनी पस्यमी मांसुन से उस शमय कोरो मंडल तट जो है वो सुखा रह जाता है यानि कि उस शमय यहां पर वर्षा नहीं होती है लोड़ते वे मांसुन से वर्षा होती है और वो पुछा जाता है कि वो नमी कहां से लेते हैं क्योंकि वो तो इस्थली बागों से आते हैं लोटते वी मांसून जो है वो तो इस्थली बागों से आती है लेकिन यहां पर बंगाल की खाड़ी में यह लोटते वे मांसून क्या ले लेते हैं नमी ग्रहन कर लेते हैं और तमिलनाडू के कोरो मंडल तट पर वर्सा करते हैं तो भारत में यहां पर लो कुछ भाग ओडीशा और कुछ भाग, यह जो चितर है कुछ भाग ओडीशा का और कुछ बाग अंदरप्रदेश का ये चितर कहलाता है तकलत त्ट और उत्ट Everywhere को कलिंग तट भी बोलते हैं,, जो कलिंग का यूद असोक ने जित था वो चितर यहीं है इसलिए यहां पर कलिंग तट भी इसको कहा जाता है और इसको उत्री सरकार तट भी कहा जाता है ठीक है तो पूर्वी तट के उपर सबसे उत्री भाग के तट को कहा जाता है कलिंग उत्कल और उत्री सरकार तट और तमिलनाडू के तट को और कुछ भाग अंदरप्रदेश के तट को कहा जाता के तट को मुख्य रूफ से क्या कहा जाता है मालावार और मैंगलोर दो से गोवा के बीच में कनद और गोवा से गुजराद को कन मायद करें तो यह तत ओड़ मै जोटा सा टोपिक है तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार